Hello students, welcome to Affairs Cloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana.
So students, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं थ्रू प्ले स्टोर। ये एप्लीकेशन एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए अवेलेबल है। Once you have downloaded, log in through your Gmail ID and आपको होम पेज पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। आप होम पेज पे देखेंगे आपको जो भी कोर्स ऑफर किए जाते हैं हमारे द्वारा एंड जो आपने कोर्स परचेज किया हुआ है। अगर आप विकास 10 का कोड यूज करते हैं तो आपको स्ट्रेट अवे 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। बट हमारा कोर्स इतना बेटर क्यों है, why we think कि हमारा course one of the best course है in the industry for preparing for current affairs, क्योंकि हम Currentaffairs Daily बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें से Daily बेसिस पे आपको 20 क्वेश्चंस की क्विज प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी रिवीजन में बहुत हेल्प करेगी। एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी Daily बेसिस पे of the current affairs of that particular day. Similarly weekly basis पे आपको 50 क्वेश्चंस की क्विज और PDF of compiled current affairs of week and monthly basis पे आपको एक टॉप 100 Currentaffairs की पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएगी जो उस पूरे महीने का Currentaffairs का जिस्ट होगा, जो प्रिपरेशन में रिवीजन पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको लगेगा हम सिर्फ इतना प्रोवाइड करते हैं, लेकिन नहीं, हम इंग्लिश के साथ साथ आपको Hindi में भी ये सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं। Not just this, हम आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी Currentaffairs प्रोवाइड करते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी डिस्कस कराते हैं ताकि आपकी रिवीजन हो सके फॉर बैंकिंग एग्जाम। इसी के साथ साथ हम एक नई तरीके की पीडीएफ्स आप सभी के लिए लाए हैं, एक इंटरेस्टिंग वे ऑफ लर्निंग, वो है इंफोटेनमेंट इन्फोग्राफिक्स। बड़ा ही मजेदार तरीके से आप इनको एंजॉय करते हुए पीडीएफ्स को पढ़ सकते हैं, तो इनको जरूर चेक कीजिएगा। इसी के साथ साथ हम आपको 20 टॉपिक वाइज Currentaffairs भी रिवाइज कराते हैं Daily बेसिस पे। Daily एक एक टॉपिक की वीडियो आती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, जो 20 टॉपिक्स हैं, जैसे apps and web portals, important days, books and authors, आपके national affairs, international affairs, sports, defence, awards, इन सभी टॉपिक्स को हम मंथली बेसिस पे कवर करते हैं। एंड Daily हमारे यूट्यूब चैनल पे आपकी daily videos, monthly videos, weekly videos, topic wise videos, ये सब कवर करा जाता है, जो बहुत हेल्पफुल रहता है प्रिपरेशन के लिए। So I think this is the best course that you can find for current affairs on internet. Apart from this friends, आप जैसा मैंने बताया विकास कोड टेन, विकास 10 कोड को अगर आप यूज करेंगे।
हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम 11 अगस्त के कुछ इंपॉर्टेंट Currentaffairs डिस्कस करेंगे आपके साथ। I hope आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेंगे और साथ ही साथ नोट्स ज़रूर बना के चलना। दोस्तों, आज का कोट है, when life puts you in tough situation don't say why me, just say try me. इसी के साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ अगर आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है हमारा Daily बेसिस पे जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इससे हमें क्या मोटिवेशन मिलेगा ताकि हम फ्यूचर में भी आपके लिए और बेहतर कंटेंट बनाएं।
इसी के साथ साथ आप हमारी वीडियो को शेयर कर सकते हैं और हमारा टारगेट ध्यान में रखिएगा, पंद्रह हज़ार व्यूज़ हमें चाहिए Daily बेसिस पे ऑन आवर Daily वीडियोस। इसके लिए आप दो से तीन व्हाट्सएप ग्रुप पे इस वीडियो के लिंक को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने नेबर्स के साथ, एंड उनको बताइए कि AffairsCloud is one stop solution for current affairs. इन्हीं के साथ साथ आप उन्हें हमारी एप्लीकेशन के बारे में बताइए, कैरियर्स क्लाउड के बारे में। इसी के साथ साथ आप, आप विकास राणा सर के बारे में बताइए जो Daily बेसिस पे कंटेंट आपको प्रोवाइड करते हैं इन सच अ वे कि सारा कंटेंट, सारे Currentaffairs एकदम चुटकियों में आपको याद हो जाते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, कल की वीडियो के जो करेक्ट होमवर्क आंसर्स दिए हैं, Avantika Sharma, you have given all the correct answers, so congratulations as well as best of luck for your future. आप जिस भी एग्जाम की प्रिपेयर कर रहे हैं, आई होप आपका वो एग्जाम क्लियर हो जाए फ्यूचर में। तो आइए फ्रेंड्स, अब चलते हैं अपनी Daily न्यूज़ की तरफ। सबसे पहले हम बात करेंगे एक जेम पोर्टल की जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव्स के द्वारा लॉन्च किया गया एंड वहाँ के union minister and union home minister Amit Shah के द्वारा लॉन्च किया गया है ये एक जेम पोर्टल। जेम पोर्टल क्या है आपका? गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस। ठीक है, ये आपकी जैसे आपकी एक नॉर्मल मार्केट प्लेस होती है वो ही आपकी मार्केट प्लेस रहेगी। गवर्नमेंट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। गवर्नमेंट की किस मिनिस्ट्री के द्वारा, ये आपको याद रखना है। तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेशन के द्वारा ये ई लॉन्च किया गया एक onboarding of cooperatives on government e market place portal, GeM portal आपको याद रखना है। क्वेश्चन पूछेंगे कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेशन के द्वारा इसको लॉन्च करा गया। ये जो इवेंट प्रोग्राम है it was organised by an ministry of corporation along with National Cooperative Union of India and GeM. फिर इसी के साथ याद रखना 589 कोऑपरेटिव्स को सेलेक्ट किया गया as being eligible for onboarding on GeM portal. ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप इसको। नेक्स्ट हम बात करेंगे पेटीएम। पेटीएम कंपनी आप सभी जानते हैं, जैसे आपने किसी भी शॉप पे गए होंगे तो वहाँ पे बार को क्यू आर कोड लगा होता है, आपने काफ़ी देखा होगा। तो या तो वो पेटीएम का होता है या गूगल पे का होता है या फिर आपका फ़ोन पे का होता है। और पेटीएम एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जिससे आप एक, अ, लोकेशन से, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे ईजिली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पेटीएम के द्वारा आप जब उनके एप्लीकेशन को खोलेंगे ना, वहीं पे पर्सनल लोन का ऑप्शन आता है। तो याद रखना इन्हीं के द्वारा भी पार्टनर किया गया है पीरामल फाइनेंस के साथ, ताकि लोन्स को ऑफर किया जाए। पे ये, अ, पीरामल फाइनेंस आपको 10 लाख तक का लोन ऑफर करेगा with a tenure of 6 to 24 months of repayment of those particular E M Is. इससे क्या होगा, आप 10 लाख तक का लोन लीजिए, ईजिली आपको लोन मिल जाएगा। आपको अपना केवाईसी कराना होगा, केवाईसी के बाद पैन नंबर आपका पूछेंगे, डिटेल पूछेंगे, date of birth, email address, इन सब की मदद से आपको ईजिली फिर 10 लाख रुपीस तक का लोन एज पर आपका जो क्रेडिट स्कोर होगा उसको ध्यान में रखते हुए आपको 10 लाख तक का लोन अब प्रोवाइड किया जाएगा। तो याद रखिए पेटीएम ने किसके साथ टाई अप किया, Piramal capital and housing finance limited के साथ, ताकि लोन्स प्रोवाइड किया जा सके, पर्सनल लोन्स।
नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे सिडबी। सिडबी क्या है? Small industries development bank of India. इन्होंने ओएनडीसी के साथ टाई अप किया, एक एमओयू साइन किया ताकि ई कॉमर्स को बढ़ावा मिल सके। जो स्मॉल इंडस्ट्रीज होते हैं, जो स्मॉल बिजनेसमैन आते हैं, जो स्मॉल एमएसएमई प्लेयर्स हैं, उनको एक मार्केट प्रोवाइड करने के लिए। अब जैसे एक अभी नॉर्मल आप कहीं पे बाहर जाएंगे तो आप एक छोटी शॉप देखेंगे, एक एमएसएमई प्लेयर देखेंगे जो अपना कोई प्रोडक्ट सेल कर रहा है मार्केट में, ठीक है। अभी आपके एरिया में ही उसकी एक लोकेशन की लिमिट है कि सो एंड सो लोकेशन तक ही लोग उस प्रोडक्ट को, उनके जो प्रोडक्ट वो डेवलप कर रहा है उनको देख पाते हैं। लेकिन ई मार्केट की मदद से, ई कॉमर्स की मदद से, डिजिटल वेबसाइट्स की वजह से क्या होगा, वही प्रोडक्ट जो व्यक्ति एक छोटे लोकल एरिया में सेल कर रहा था, अब उसको जो मार्केट मिलेगी, जो उसको ऑडियंस मिली है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अब पैन इंडिया मतलब ऑल ओवर इंडिया लोग उसके प्रोडक्ट को ईजिली देख सकते हैं एंड ईजिली परचेज भी कर सकेंगे। तो इससे क्या होगा कि जो डिमांड है लोगों के प्रोडक्ट्स की, एमएसएमई सेक्टर की, वो बढ़ जाएगी। जहां पे पहले अगर 100 प्रोडक्ट्स बिकते थे पूरे महीने में, वहीं पर आपकी ये जो ई कॉमर्स की मदद से वही हज़ार दो हज़ार प्रोडक्ट्स हो जाएंगे, क्योंकि लोगों का जो ऑडियंस है वो ज़्यादा हो गया है, ठीक है। इसीलिए याद रखना, सिडबी ने, small industries development bank of India ने एंड एक एमओयू साइन किया किन के साथ, ओएनडीसी प्लेटफॉर्म के साथ ये एमओयू साइन किया है, ठीक है। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट ने हैंड ज्वाइन किया है ओएनडीसी प्लेटफॉर्म के साथ मिलके एक, ये खुद अपनी एक वेबसाइट लॉन्च करेंगे, एक शॉपिंग एप्लीकेशन लॉन्च करेंगे, जिसके मदद से ईजिली एसेसरीज, ईजिली आपको सर्विस प्रोवाइड की जाएगी with the help of this ONDC network. And जो कस्टमर्स हैं एंड जो सेलर्स हैं उनके लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा कि वो अपने प्रोडक्ट्स को लिस्ट कर सकें, एंड जो सेलर्स हैं एंड जो कंज्यूमर्स हैं, जो कस्टमर्स होंगे, वो ईजिली उन प्रोडक्ट्स को बाय भी कर सकें। तो आपको ये भी याद रखना है कि माइक्रोसॉफ्ट ने टाई अप किया है ओएनडीसी प्लेटफॉर्म के साथ। ऑलराइट, तो कमिंग बैक, ई कॉमर्स के लिए स्मॉल इंडस्ट्रीज को एक्सेलरेट करने के लिए, स्मॉल बिजनेसेस को, एमएसएमई सेक्टर को थोड़ा सा बूस्ट देने के लिए सिडबी ने ओएनडीसी से एक एमओयू साइन किया और माइक्रोसॉफ्ट ने भी ओएनडीसी प्लेटफॉर्म के साथ हैंड्स ज्वाइन किए ताकि जो स-, एक शॉपिंग ऐप लॉन्च की जा सके, ताकि ईजी हो, हो पाए आपका सेलर्स के लिए अपने प्रोडक्ट्स को लिस्ट करना एंड बायर्स को उन प्रोडक्ट्स को बाय करने के लिए। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट हम बात करेंगे एसबीआई। एसबीआई ने पॉलिसी अभी लॉन्च की है to finance makers of lab grown diamonds. याद रखिएगा, मोस्टली जो अब डायमंड्स के लैब ग्रोन मार्केट प्लेस होगी ना, वो गुजरात में शिफ्ट की जा रही है, साउदर्न गुजरात में। इवन मुंबई से आपका जो पॉलिसी, जो मुंबई से आपके मार्केटर्स हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो लैब ग्रोन डायमंड्स को ग्रो करते हैं, वो मुंबई से गुजरात शिफ्ट हो रहे हैं। तो याद रखना, एसबीआई के द्वारा अभी एक पॉलिसी लाई गई है कि जो फाइनेंस करेंगे ऐसे लैब ग्रोन मार्केटर्स को, ठीक है, जो ऐसे लैब ग्रोन डायमंड्स को बनाएंगे, उनको फाइनेंस करने के लिए पॉलिसी लॉन्च की गई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है, जो लैब ग्रोन डायमंड होते हैं ना, ऑल दो दे सेम होते हैं नेचुरल डायमंड के हिसाब से। नेचुरल डायमंड क्या होता है, with the help of pressure, time के साथ, काफ़ी टाइम के साथ वो अर्थ में ग्रो किए जाते हैं।
But in lab grown market, lab grown diamonds को ईजिली आप मार्केट, फैक्ट्री में ग्रो कर सकते हैं with the help of high pressure and temperature. ये किसका कार्बन ही है देखा जाए तो आपका डायमंड, बस ये क्या है, इसमें बहुत ज़्यादा हीट एंड प्रेशर की मदद से ओवर द टाइम जो अर्थ ग्रो करती है उन्हीं को आप थोड़ा टाइम के साथ टाइम एफिशिएंट हो जाएगा, जल्दी मार्केट में ग्रो किया जाएगा। इसी वजह से आपको याद रखना है ये जो डायमंड्स है ना, ये थर्टी टू फोर्टी परसेंट जो प्राइस होगा इनका लोअर होगा as compare to naturally earth grown diamond से, ठीक है। और इनके लिए फाइनेंस के लिए पॉलिसी किसके द्वारा, एसबीआई के द्वारा लॉन्च की गई है। नेक्स्ट हम बात करेंगे HDFC bank. HDFC bank ने पार्टनर किया है एमएक्स एम वन एक्सचेंज के साथ, promoted by Mind Solutions in the trade receivable discounting system platform to aim to provide liquidity to the small businesses. Liquidity क्या होता है, जैसे आपको अर्जेंट में कैश की जरूरत पड़ गई एकदम, ठीक है, आपको कोई ऑर्डर बाय करना है और आपको अर्जेंट एकदम पैसे की जरूरत पड़ गई, तो वो लिक्विडिटी प्रोवाइड की जाती है, उसको लिक्विडिटी कहते हैं। तो एकदम आपको पैसे की जरूरत पड़ गई, उसको कॉम्पिटेटिव बिजनेस रेट्स पे, जो रेट्स ईजिली अवेलेबल हों और ताकि जो छोटे बिजनेसमैन है वो ईजिली प्रोवाइड कर सकें उस इंटरेस्ट को बैक टू द कंपनी जिससे वो लोन ले रहे हैं, इसके लिए ये एक एमओयू साइन किया गया है। याद रखना किस बैंक ने साइन किया, एचडीएफसी बैंक ने। किसके साथ साइन किया है, एम वन एक्सचेंज के साथ, promoted by Mind Solutions Private Limited के साथ, ठीक है। काफी important to provide more liquidity to small businesses at competitive interest rate, ठीक है। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा कि लिक्विडिटी प्रोवाइड करने के लिए एचडीएफसी बैंक ने एम वन एक्सचेंज के साथ टाई अप कराया अभी। चलिए नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट हम बात करेंगे सुनील छेत्री की। आप इनको लेफ्ट में सुनील छेत्री देख रहे हैं एंड राइट में मनीषा कल्याण। ये दोनों किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? सुनील छेत्री का आपको पता होना चाहिए, ये फुटबॉल से बिलोंग करते हैं एंड वर्ल्ड में इनके थर्ड हाईएस्ट गोल स्कोरर हैं ये after Ronaldo and Lionel Messi. इनको अभी men's as well as women's AIFF footballer of the year award से सम्मानित किया गया है। मेंस के कौन? सुनील छेत्री, और वीमेंस की कौन? मनीषा कल्याण। ये दोनों आपको नाम याद रखने हैं, ठीक है। अगर मैं सुनील छेत्री की बात करूं तो अ, सबसे पहले तो देख लेते हैं कि जो सुनील छेत्री हैं इनको 2021-22 का फुटबॉलर ऑफ द ईयर, जो हम ए I F F कह रहे हैं, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के men's footballer of the year घोषित किया गया फॉर द सेवेंथ टाइम। और मनीषा कल्याण को ये आपका 2021-22 के सेशन के लिए, दोनों को सेम सेशन के लिए भी इनको किया गया women footballer of the year से घोषित, और men footballer of the year से सुनील छेत्री। ये आपकी इंडिया की men football team the Blue Tigers के कैप्टन भी हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ आपको फ्रेंड्स याद रखना है, अगर मैं सुनील छेत्री की बात करूं, क्योंकि ज़्यादा फेमस सुनील छेत्री हैं, हमने अगर फुटबॉल का नाम इंडिया में किसी व्यक्ति के लिए सुना है तो वो सुनील छेत्री है, ठीक है। इनको याद रखना, 2007 में पहली बार फुटबॉलर ऑफ द ईयर से घोषित किया गया था। फिर 2011 में, 13 में, 14 में, 17 में, 18, 19 में अब और 21 22 में। जैसा मैंने बताया ये थर्ड हाईएस्ट गोल स्कोरर हैं। टॉप पर आपके क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं 117 गोल्स के साथ, अर्जेंटीना के लायनल मेसी सेकंड प्लेस में हैं 86 गोल्स के साथ, एंड सुनील छेत्री इंडिया के हैं विथ 84 गोल्स। ठीक है, and he was also the player of the tournament in the South Asian Football Federation Cup 2021 के। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे वर्ल्ड वीमेन एंटरप्रेन्योर अवार्ड की। किन्होंने अभी जीता है वर्ल्ड वीमेन एंटरप्रेन्योर अवार्ड, वो आप इन पिक्चर में देख सकते हैं। ये केरला बेस्ड स्टार्टअप की एंटरप्रेन्योर है संगीता अभियान। ये सीईओ हैं आपकी E W E world dot com की। I repeat, E W E world dot com की सीईओ संगीता अभियान, जो कि सीईओ हैं ई डब्ल्यू ई वर्ल्ड की। ये केरला बेस्ड एंटरप्रेन्योर है जिनको अभी रिसेंटली सम्मानित किया गया वर्ल्ड वीमेन एंटरप्रेन्योर अवार्ड 2022 से, जो कि इंस्टीट्यूट किया गया था junior chamber international Hong Kong at virtual event at Hong Kong. याद रखिएगा, ठीक है। वर्ल्ड वीमेन एंटरप्रेन्योर अवार्ड 2022 से सम्मानित किनको किया गया है? संगीता अभियान को, जो कि केरला बेस्ड एंटरप्रेन्योर है एंड ये सीईओ रहेंगी ई डब्ल्यू ई वर्ल्ड की, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडियन अमेरिकन आर्या वॉल्वेकर। इनको क्राउन किया गया मिस इंडिया यूएसए 2022 से। I repeat, Miss India USA 2022 से किनको सम्मानित किया गया है, किनको क्राउन किया गया है? इंडियन अमेरिकन आर्या वॉल्वेकर को सम्मानित किया गया, इनको क्राउन किया गया। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है this pageant marks the fortieth anniversary of the Miss India USA, जो कि लॉन्गेस्ट रनिंग इंडियन पेजेंट है outside of India. Not just this friends, इसी के साथ साथ आपको याद रखना है, अगर मैं बात करूं मिसेस इंडिया यूएसए 2022 की, कौन है मिसेस इंडिया यूएसए 2022? वो है अक्सी जैन। अक्सी जैन। अगर मैं बात करूं मिस टीन इंडिया यूएसए की, ये कौन रहेंगी? तन्वी ग्रोवर। तन्वी ग्रोवर। ये तीन आपको नाम याद रखने हैं, Tanvi Grover Miss India Teen USA, Mrs India USA 2022 Akshi Jain, और अगर मैं बात करूं मिस इंडिया यूएसए 2022, वो कौन है? आपकी आर्या वॉल्वेकर। ये वर्जीनिया से बिलोंग करती है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे कॉमनवेल्थ गेम्स की। 2022 में कॉमनवेल्थ गेम्स कहां पर हुए थे? बर्मिंघम में हुए थे, ठीक है। 28 जुलाई से लेके 8 अगस्त तक ये आपके गेम्स हुए थे, सबसे पहली चीज। फिर कहाँ पे? बर्मिंघम, इंग्लैंड, यूनाइटेड किंगडम में हुए थे, ठीक है। The games were declared open by Charles, जो कि प्रिंस ऑफ वेल्स हैं, इनके द्वारा इनको डिक्लेयर गेम्स को ओपन किया गया था। इंग्लैंड के द्वारा तीसरी बार और यूके के द्वारा सातवीं बार इसको होस्ट किया गया था। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ आपको याद रखना है ये जो ऑर्गेनाइज कराए गए थे ना by Birmingham organising committee for Commonwealth Games 2022 से ये ऑर्गेनाइज कराए गए थे। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है इंडिया की क्या रैंक रहेगी कॉमनवेल्थ गेम्स में। ओवरऑल गेम्स खत्म हो गए हैं अब 8 अगस्त को, तो इंडिया की रैंक क्या रहेगी, फोर्थ रैंक रहेगी इन द टोटल. अगर मैं टोटल की बात करूं कितने मेडल जीते इन्होंने, टोटल 61 मेडल जीते, जिसमें से 22 गोल्ड थे, 16 सिल्वर थे और 23 ब्रॉन्ज मेडल रहेंगे। ठीक है, India, it was India's eighteenth appearance, मतलब एटीन्थ टाइम इंडिया ने पार्टिसिपेट किया था कॉमनवेल्थ गेम्स में। इसी के साथ साथ टॉर्च बियरर कौन रहेंगे इंडिया के यहाँ पर कॉमनवेल्थ गेम में, वो थी पीवी सिंधु, जो कि एक आपकी बैडमिंटन प्लेयर हैं, एंड मेन हॉकी टीम के कैप्टन मनप्रीत सिंह, इन दोनों आपके टॉर्च बियरर थे at the opening ceremony of Commonwealth Games. काफ़ी इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। फिर इसी के साथ साथ आपको याद रखना है इंडिया वो चौथा नेशन कंट्री बन गया है वर्ल्ड में जिन्होंने 200 से ज़्यादा गोल्ड मेडल जीते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स। टॉप पर अगर मैं देखूं तो ऑस्ट्रेलिया रहेगा विद 1003 मेडल्स के साथ। सेकंड पोजीशन पे इंग्लैंड आ जाता है 773 गोल्ड मेडल्स के साथ। थर्ड पोजीशन पे आ जाता है आपका, फर्स्ट पोजीशन पे आ जाता है ऑस्ट्रेलिया, सेकंड पे इंग्लैंड, थर्ड पे Canada with 510 gold medals and fourth position पे हमारा इंडिया आ जाता है विद 203 गोल्ड मेडल्स। ठीक है, सिर्फ गोल्ड मेडल्स की यहाँ पे बात हो रही है। तो एक बार क्विकली रिवाइज करें, इंडिया फोर्थ पोजीशन पे आता है इन कॉमनवेल्थ गेम्स 2022, 61 मेडल जीते, 22 गोल्ड, 16 सिल्वर और 23 ब्रॉन्ज। और अगर मैं सिर्फ गोल्ड मेडल्स की बात करूं कि 200 से ज़्यादा गोल्ड मेडल जीतने वाले कौन सी कंट्री पे आता है इंडिया, तो फोर्थ कंट्री बन गया है। 1003 ऑस्ट्रेलिया के हैं, 773 gold medals in total Canada के हैं और इन टोटल 510 गोल्ड, अ, 773 गोल्ड मेडल आपके इंग्लैंड के हैं और कनाडा के कितने 510 गोल्ड मेडल रहेंगे। और अब फोर्थ पोजीशन पे आ गया है दो, दो सौ तीन टोटल गोल्ड मेडल के साथ इंडिया। और हमने अभी देखा है इंडिया कौन सा पीरियड था, 18, तो मतलब टोटल 18 एडिशंस ऑफ कॉमनवेल्थ गेम्स में इंडिया ने 203 गोल्ड मेडल जीते हैं अभी तक। ठीक है, ये हो गया आपका कॉमनवेल्थ के साथ। और डिटेल में फ्रेंड्स किसने कौन से स्पोर्ट्स में जीता, कब जीता, किस इवेंट में जीता, ठीक है, किस कैटेगरी के इवेंट में जीता, इसके लिए हम एक प्रॉपर डिटेल वीडियोस जल्दी लाने वाले हैं आपके लिए, तो stay tuned for it. Then अगर मैं बात करूँ सेरेना विलियम्स की, हम जानते हैं काफ़ी फेमस टेनिस प्लेयर हैं, बचपन से हम इनका नाम सुनते आ रहे हैं कि अगर इंडिया में टेनिस से रिलेटेड बात होती थी तो सेरेना विलियम्स की ज़रूर बात होती थी। तो आपको याद रखना है सेरेना विलियम्स ने अभी रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है फ्रॉम टेनिस। इनका अभी एक यूएस ओपन होगा जो कि अगस्त में होगा या अर्ली सितंबर में होगा, उस टाइम पे इनका आखिरी इवेंट रहेगा और उन्होंने वो के आर्टिकल में भी घोषित किया है कि ये रिटायरमेंट ले लेंगी। ठीक है, अभी तक इन्होंने 23 ग्रैंड स्लैम टाइटल जीते हैं, ये भी याद रखिएगा।
चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की। आईसीसी ने अभी तीन कंट्रीज को मेंबरशिप दी है अपनी, वो कौन सी हैं? Cambodia, Uzbekistan and Cote d'Ivoire. क्या याद रखेंगे तीन कंट्रीज का नाम? बिल्कुल Cambodia, Uzbekistan and Cote d'Ivoire, ये आपकी वो तीन कंट्रीज हैं जिनको इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के द्वारा अभी मेंबरशिप ऑफर की गई है। ठीक है, इसी के साथ साथ आपको याद रखना है जो टोटल मेंबर्स आईसीसी के हैं अब 108 कंट्रीज हैं, जिसमें से 96 एसोसिएटेड कंट्रीज रहेंगी। ठीक है, और अभी तीन कंट्रीज कौन सी हैं? Cambodia, Uzbekistan and Cote d'Ivoire. Alright, काफी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, याद रखिएगा इन तीनों कंट्रीज का नाम। फिर अगर मैं आईसीसी की बात करूं, ये बना कब था? 1909 में ये इस्टेब्लिश किया गया था, फाउंड किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ है? दुबई में इसका हेडक्वार्टर रहेगा और चेयरमैन कौन रहेंगे? ग्रेग बार्कले इसके चेयरमैन रहेंगे। ठीक है, तो तीन कंट्रीज कौन सी याद रखना है? Cambodia, Uzbekistan and Cote d'Ivoire. चलिए फिर हम बात करते हैं ऑब्यूटरी की। अभी रिसेंटली एक Indian former athlete PV Kamaraj, इनका निधन हो गया। पीवी सिंधु से कंफ्यूज मत होइएगा, मैं कंफ्यूज हो गया था। ठीक है, पीवी कामराज इनका निधन हो गया है। ये इंडिया के मैन रिले टीम के पार्ट थे four by four hundred metre relay race के, जिन्होंने इंडिया के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता था 1979 की एशियन चैंपियनशिप में टोक्यो जापान में। ठीक है, इनका जन्म तमिलनाडु में हुआ था और इनका भी निधन भी तमिलनाडु में हुआ है। कौन किसकी बात कर रहे हैं हम? पीवी कामराज। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक बुक की जिसका नाम है Bravo Yadav, journey of honorary captain Subedar Yogendra Singh Yadav, जो कि इंडिया के यंगेस्ट परमवीर चक्कर रेसिपिटेंट भी रह चुके हैं। ठीक है, इनकी ऑनर को, इनको ऑनर करने के लिए इनकी याद में दीपक सिंह के द्वारा एक बुक ऑथर की गई जिसका नाम है ब्रावो यादव। यह बायोग्राफी रहेगी आपकी योगेंद्र सिंह की, जो ऑथर की गई है किसके द्वारा? दीपक सिंह के द्वारा, और बुक का नाम ब्रावो यादव। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपको याद रखना है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा अभी एक तो survey report as well as एक बुक ऑथर रिलीज की गई जो है fauna of Thattekad bird sanctuary. I repeat, fauna of Thattekad bird sanctuary ये बुक है जो कि रिलीज की जाएगी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा, और इन्हीं के द्वारा एक सर्वे रिपोर्ट रिलीज की जाएगी जो कि है थ्रेटेंड एनिमल्स ऑफ केरला। दोनों चीज आपको याद रखनी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे मीनाक्षी लेखी, जो कि हमारी मिनिस्टर ऑफ स्टेट है for external affairs and culture. इनके द्वारा दो बुक्स को रिलीज किया जाएगा। एक बुक का नाम है Modi at twenty dreams meet delivery और सेकंड बुक है आपकी heartfelt the legacy of faith. ये दोनों बुक्स आपकी हार्टफेल्ट और मोदी एट ट्वेंटी विश्व सद्भावना, ये एक इवेंट है जो कि ऑर्गेनाइज कराया गया था national institute of design foundation के द्वारा मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में। वहां पर इन दोनों बुक्स को रिलीज किया जाएगा मीनाक्षी लेखी के द्वारा, जो कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट है for external affairs and culture. ठीक है, विश्व सद्भावना इस इवेंट के द्वारा ये दोनों books heartfelt and Modi at twenty release की जाएंगी, किनके द्वारा? मीनाक्षी लेखी के द्वारा।
नेक्स्ट बात करेंगे हम वर्ल्ड लायन डे की। कब ऑब्जर्व करते हैं? 10 अगस्त को। 10 अगस्त को हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड लायन डे। और reason being world lion day observe करने का रीजन ये रहेगा to create awareness about the safeguard और to to create awareness about the कि हम लायंस को सेफ रखें इन देयर नेचुरल एनवायरनमेंट। ठीक है, उनको प्रॉपर हेल्प मिलनी चाहिए, उनको प्रॉपर फूड प्रोवाइड करना चाहिए, उनको प्रॉपर केयर प्रोवाइड करने के लिए ये लॉन्च किया गया था। ठीक है, इसी के साथ साथ याद रखना जो पहला वर्ल्ड लायन डे था 2013 में ऑब्जर्व किया गया था for the first time. Next आ जाता है वर्ल्ड बायोफ्यूल डे। 10 अगस्त को ही हम वर्ल्ड बायोफ्यूल डे ऑब्जर्व करते हैं और जैसा नाम सजेस्ट है बायोफ्यूल डे, हम बात कर रहे हैं environment friendly, sustainable, biodegradable, renewable fuel की, जो कि आपका एनिमल वेस्ट, एल्गे या फिर इंडस्ट्रियल एग्रीकल्चर वेस्ट से बना होगा। ठीक है, ministry of petroleum and natural gas के द्वारा ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था वर्ल्ड बायो डे ऑब्जर्व करने का इन इंडिया में इन 2015। फिर इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आपको याद रखना है कौन सी ministry, ministry of petroleum and natural gas 2015 में इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था कि इंडिया में हम वर्ल्ड बायोफ्यूल डे ऑब्जर्व करेंगे। एंड इसी के साथ साथ फिर आ जाती है आपकी थीम जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है, biofuels towards a carbon neutral world. ये आपकी थीम रहेगी, काफी इंपॉर्टेंट आपकी किसकी, वर्ल्ड बायोफ्यूल डे 2022 की। ठीक है, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। नेक्स्ट आ जाती है आपकी एक रिसेंट न्यूज कि किन दो स्टेट्स के द्वारा अभी एक जॉइंट स्टेटमेंट साइन किया गया है ताकि बॉर्डर डिस्प्यूट को सॉल्व किया जा सके। तो असम एंड मिजोरम वो दो स्टेट्स हैं जिनके द्वारा, जिनकी गवर्नमेंट के द्वारा एक जॉइंट स्टेटमेंट लॉन्च की गई कि और एक साइन की गई to solve the border dispute. ठीक है, कौन कौन सी स्टेट है? असम और मिजोरम। और इसी के साथ साथ आपको याद रखना है कि इसके अंडर जो भी डेप्यूटी कमिश्नर होंगे ना बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट्स के, वो सब महीने में एक बार कम से कम मिलेंगे, दो महीने में एक बार मिलेंगे, ताकि जो ऑनगोइंग प्रोग्रेस है उसको ध्यान में रखा जा सके, उस पर डिस्कशन किया जा सके और जो डिस्प्यूट है वो आगे और ना बढ़े। असम शेयर करता है 164.6 किलोमीटर लंबी बाउंड्री विद मिजोरम, जिसकी वजह से जो काफ़ी डिस्प्यूट चलता रहा है पिछले कुछ सालों से, उसको सॉल्व करने की यहाँ पे बात करी गई है। गवर्नर कौन है असम के? Professor Jagdish Mukhi. Kaziranga national park यहाँ पर है असम में, डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क यहीं पर है, Manas wild life sanctuary, Manas national park भी आपका असम में ही लोकेटेड है। जोरहट आपका जो कि इंडिया का पहला pure green hydrogen making plant setup किया जाने था ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा, वो भी कहाँ पर है? असम में ही है, जोरहट में। फिर असम की ही बात करें तो यहाँ पर एक फेस्टिवल भी ऑब्जर्व किया जाता है, उसका नाम है अंबुबाची फेस्टिवल। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट आपको याद रखना है 100 मेगावाट ऑफ सोलर एनर्जी को जनरेट करने के लिए N L C I L, N L C I L इन्होंने एक एमओयू साइन किया है। ये एक तमिलनाडु बेस्ड कंपनी है N L C India limited, N L C I L, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है Assam power distribution company limited के साथ, ताकि 1000 मेगावाट की सोलर एनर्जी को जनरेट करा जा सके। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है जो ये NLCIL है ये 51% स्टेक रहेगा इन्हीं के पास एंड बाकी का 49% स्टेक रहेगा आपका APDLC के साथ, DCL के साथ, मतलब Assam power distribution company limited के पास 49% स्टेक रहेगा और बाकी 51 आपका NLCIL जो कि एक तमिलनाडु बेस्ड कंपनी है। और ये कितने परसेंट, कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी जनरेट करेंगे, solar energy, 100 megawatt of solar power project की एनर्जी को ये यहाँ पे जनरेट करेंगे। ठीक है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट। अगर मैं बात करूं N L C L, N L C I L India की, ये फाउंड कब किया गया था? 1956 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था, फाउंड किया गया था और चेन्नई तमिलनाडु में इसका हेडक्वार्टर आप यहाँ देख सकते हैं, तमिलनाडु बेस्ड कंपनी है। ठीक है, और चेयरमैन कम मैनेजिंग डायरेक्टर कौन रहेंगे? राकेश कुमार। तो फ्रेंड्स ये तो सारी हमारी न्यूज़ थी आज की। जल्दी से एक बार और क्विकली रिवाइज कर देते हैं। Union cooperation minister Amit Shah के द्वारा एक ई लॉन्च किया गया onboarding of cooperatives on GeM portal, मतलब जेम पोर्टल को लॉन्च किया गया। देन पेटीएम ने पार्टनर किया पिरामल फाइनेंस के साथ ताकि लोन्स को ऑफर किया जा सके 10 लाख तक का। सिडबी ने एंड ओएनडीसी ने एक एमओयू साइन किया ताकि जो स्मॉल बिजनेसमैन है उनको बूस्ट मिल सके। ठीक है, और ओएनडीसी के साथ किसने ज्वाइन किया? माइक्रोसॉफ्ट ने, ताकि एक ई कॉमर्स ऐप को लॉन्च, शॉपिंग ऐप को लॉन्च किया जा सके। देन एसबीआई ने फॉर्मलाइज की policy for finance makers of lab grown diamonds, और कहां पे शिफ्ट किया जा रहा है इसकी मार्केट को? साउदर्न गुजरात में। Then HDFC bank ने एक पैक्ट साइन किया TRED platform M1 exchange के साथ। मनीषा कल्याण एंड सुनील छेत्री, ये women and men footballer of the year award से घोषित किया गया इनको AIFF all India football federation footballer of the year से। नेक्स्ट पे आ जाते हैं फिर आपका केरला के संगीता अभियान, ठीक है, अभयान संगीता अभियान, इन्होंने वर्ल्ड वीमेन एंटरप्रेन्योर अवार्ड को जीता 2022 के। अमेरिकन इंडियन अमेरिकन आर्या वॉलवेकर, इनको क्राउन किया गया मिस इंडिया यूएसए 2022 से। कॉमनवेल्थ गेम्स के बारे में देखे हमने अभी कि बर्मिंघम में हुए थे, 28 जुलाई से 8 अगस्त तक हुए थे। इंडिया की फोर्थ पोजीशन रहेगी with 61 medals in total. And Serena Williams ये टेनिस से बिलोंग करती हैं और इन्होंने रिटायरमेंट लेने की बात की है। आईसीसी ने अभी तीन कंट्रीज को अपना स्टेटस दिया है, वो है Cambodia, Uzbekistan and Cote d'Ivoire. India के फॉर्मर इंटरनेशनल एथलीट पीवी कामराज, इनका रिसेंटली निधन हो गया। ब्रावो यादव, ये एक बायोग्राफी रखी, ऑथर की गई है, किनके द्वारा? दीपक सिंह के द्वारा। नेक्स्ट बुक आपको याद रखनी है fauna of Thattekad bird sanctuary. इसी के साथ साथ एक सर्वे भी रिपोर्ट रिलीज की गई जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। फिर मीनाक्षी लेखी, इनके द्वारा दो बुक्स को रिलीज किया जाएगा, heartfelt and Modi at twenty. Next world lion day 10 August को, वर्ल्ड बायोफ्यूल डे भी 10 अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। फिर मिजोरम एंड असम के बीच में जो बाउंड्री डिस्प्यूट है उसको सॉल्व करने के लिए दोनों के बीच में एक ज्वाइंट स्टेटमेंट साइन की गई है। नेक्स्ट NLCIL जिसका 51% स्टेक रहेगा and Assam power distribution company limited जिसका 49% स्टेक रहेगा। इन दोनों ने मिलकर लॉन्च किया एक सोलर पावर प्रोजेक्ट जो कि आपका कुछ अराउंड 1000 मेगावाट ऑफ एनर्जी को जनरेट करेगा। तो ये सारी न्यूज़ थी फ्रेंड्स आज सब आपके लिए। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा, नोट्स आपने ज़रूर बनाए होंगे। अब आ जाते हैं होमवर्क सेक्शन पे। पहला question, which Indian arm force launched Him throne Him drone a throne programme? I repeat, Him drone a throne programme यह किसके द्वारा लॉन्च किया गया? Next, what is the name of the New Delhi's international arbitration centre? नए आर्बिट्रेशन सेंटर का क्या नाम है? नेक्स्ट, वी प्रणव जो अभी रिसेंटली न्यूज में थे, ये किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? चौथा question, world's highest railway bridge is located in which Indian state और यूनियन टेरिटरी, जरा बताओ। पांचवा, which state introduce the constitution amendment bill 2022 for insertion of a new article 3A? ये पांच क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, नोट्स में ज़रूर बना लेना जब आप इसको कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे, उसके बाद इनके नोट्स ज़रूर बनाना, काफ़ी हेल्प करेंगे आपके प्रिपरेशन में। एंड फ्रेंड्स आपको पता ही है, एंड में वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना आपका क्या व्यूज़ रहेगा। अगर सेशन पसंद आया तो हम फ्यूचर में इसको और सेशन को बेटर करेंगे, एंड अगर आप चाहते हैं कि सेशन आते रहें तो भी आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। एंड हमारा 15,000 व्यूज़ का टारगेट आप जानते ही हैं कि डेली बेसिस पे आने चाहिए। इसके लिए आपको इस वीडियो को कम से कम 2 से 3 व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर करना है एंड अपने दोस्तों को बताना है कि AffairsCloud is a one stop solution for current affairs. I hope that's all for the day friends. Thank you and have a nice day.
That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें Contact कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें Contact कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।